जैश्री राम, आप सभी का स्वागत है हमारे भक्ती चैनल विनोधनी राते सरगम में बच्चों को हनुमान चालिसा कैसे सिखाएं बच्चे मन के सक्चे और बहुत ही चंचल होते हैं आप जैसा उन्हें सिखाएंगे वो वैसा ही सीखते चले जाएंगे बच्चों को हनुमान चालिसा सिखाना इतना असान नहीं है परंतु असंभव भी नहीं है आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा तीन तरीके जिससे आप बच्चों को हनुमान चालिसा सिर्फ एक हफते में सिखा पाएंगे सबसे पहला तरीका बच्चों को हनुमान 40 टीवी ओन करके सुनाएं आप टीवी पर हनुमान 40 लगा कर छोड़ दें और साती सात उन्हें बताएं हनुमान जी कौन है दूसरा तरीका बच्चों को कार्टून्स बहुत पसंद होते हैं ऐसे में अगर आप बच्चों को एनिमेटेड हनुमान चालिसा लगा कर दिखाएंगे तो इसे वो देखेंगे भी और उन्हें हनुमान चालिसा याद भी हो जाएगी क्योंकि बच्चों की कैचिंग पावर बहुत ही तेज होती है टीवी पर देखे गए चित्र बच्चों के दिमाख में आराम से बैठ जाएंगे जिनें वो आसानी से भूल नहीं पाएंगे तीसरा तरीका बच्चों को सुलाते समय एक बार हनुमान चालिसा ज़रूर सुनाएं आप अपनी आवाज में सुनाएं वरना आप मुबाईल पर भी चला कर छोड़ सकते हैं थोड़ा समय तो जरूर लगेगा किन्तु आपको खुद ही पता नहीं चलेगा कि आपके बच्चों ने हनुमान चालिसा कब सीख ली और आप देखेंगे कि वो यूहीं बैठे बैठे हनुमान चालिसा गुन गुनाया करेंगे हमें कमेंट्स करके बताएं कि आपको जानकारी कैसी लगी जैश्री राम